दोस्तों, आज मैं इस video में आपको बताने वाला हूं कि कैसे हम अपने Google Map की location को किसी के भी साथ लाइव शेयर करें, क्योंकि मेरे एक video पर काफ़ी सारे लोग ऐसे कमेंट कर रहे थे कि भाई आप एक ऐसा video बनाओ जिसमें बताओ कि किस तरीके से हम अपनी live location share कर सकें Google Map की। तो मैंने कहा ठीक है, इसके ऊपर मैं एक video बना देता हूँ और आज इस video में मैं आपको यही तरीका बताऊँगा कि कैसे हम अपनी live location किसी के भी साथ, यानी कि आपके किसी फ्रेंड के साथ, जिसको भी आप शेयर, जिसके साथ शेयर करना चाहते हो उसके साथ कैसे भेज सकते हो। और जैसे ही आप वो location उसके साथ शेयर करोगे तो वो बंदा आपको लाइव आपकी location है वो देख पाएगा कि आप कहाँ पर हैं और आप भी उसकी location देख पाएंगे कि वो बंदा कहाँ पर है। क्योंकि अक्सर कई बार लोग जब कहीं पर जाते हैं या फिर किसी से मिलने जाते हैं तो उनके साथ अपनी live location share करते हैं और उनको बोलते हैं कि आप किस स्थान पर हैं हमें बताइए ताकि हम वहां पर आ सकें। तो चलिए ये चीज़ें किस तरीके से काम करती है मैं आपको Google Map में ले जाकर सरल तरीके से बताऊंगा ताकि ईजी तरीके से आप समझ पाओ कि कैसे हम अपनी live location share कर पाएँ। और देखो इसमें कुछ लोग मिस्टेक भी करते हैं कि वो live location share तो करते हैं लेकिन वो लाइफ टाइम के लिए कर लेते हैं, तो उसके बाद वो बंदा आपको लाइफ टाइम तक फॉलो भी कर सकता है कि आप कहाँ कहाँ जा रहे हैं, किस स्थान पर जा रहे हैं। तो ऐसी गलती भी आप ना करें। Video कंप्लीट देखेंगे बिना स्किप किए हुए तो ये सारी चीज़ें आपको समझ में आने वाली हैं। तो चलिए मैं अपनी मोबाइल की जो स्क्रीन है उसको पास में इनेबल कर देता हूं ताकि आपको ईजी तरीके से समझ में आए कि कैसे हम अपनी Google Map की live location share कर सकते हैं। तो सबसे पहले Google Map तो सभी को पता है कहाँ पर होता है, हमारे मोबाइल में ही होता है और एप्लीकेशन में जो google की जितनी भी सारी एप्लीकेशन होती है वो एक जगह ही होती है। तो उसमें आपको Google Map एप्लीकेशन दिखाई देगी, तो उसको ओपन करना है। उसके बाद सबसे पहले देखो जिन चीज़ों का ध्यान रखना है वो मैं बता देता हूँ। देखो सटीक तरीके से बात करता हूँ मैं, ज़्यादा घुमाता फिराता आपको हूँ नहीं हूँ नहीं बिल्कुल भी। तो सबसे पहले तो location ऑन कर लीजिए आप अपनी। तो सबसे पहले तो आप ठीक है ऊपर से नोटिफिकेशन बार को ठीक है नीचे लाइए और उसके बाद जो आपकी location होती है उसको ऑन कर दीजिए, क्योंकि ये चीज़ ऑन नहीं होगी तो आप अपनी live location share नहीं कर पाएंगे और बार बार आपको कई सारी सेटिंग्स ऑन करनी पड़ेगी। मैं नहीं चाहता कि ऐसा कुछ हो, ठीक है। तो नोटिफिकेशन नीचे कीजिए और उसके बाद location जो ऑप्शन होता है उसको इनेबल कर दीजिए। इसके बाद वापस आ जाइए मैप में और मैप में आने के बाद आप ठीक है जहाँ कहीं पर भी है आपकी location ये ऑटोमेटिक ले लेगा। अब आपको करना क्या है, सबसे ऊपर अपनी जो प्रोफाइल दिखाई दे रही हो होगी उस पर क्लिक कर देना है। तो सिंपली मैं उस पर क्लिक करता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर कुछ ऑप्शन देखने को मिलेंगे जैसे ठीक है your profile, your business profile, your timeline, location sharing. अब यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल गया है location sharing, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। मैं बकवास नहीं कर रहा हूँ, कहीं घुमा फिरा नहीं रहा हूँ, सीधा तरीके से बता रहा हूँ। तो इस बात पे एक लाइक ज़रूर कर देना। इसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ पर सीधा share location का ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप share location पर क्लिक करेंगे तो google ऑटोमेटिक आपकी जो live location होगी वो डिटेक्ट कर लेगा। यहाँ पर मैंने पहले बोला था कि location ऑन रखना, अगर नहीं रखी होगी तो यहाँ पर कुछ आपको सेटिंग्स करनी पड़ सकती है जो कि ऑटोमेटिक Google Map करवाएगा।
तो इसके बाद जैसे यहाँ पे ये मेरी location इसने ले ली है, ऊपर भी आ रहा है Rajasthan वाला, और मेरे मोबाइल का जो ठीक है जितनी परसेंटेज चार्ज चार्ज बचा है वो भी यहाँ पे बता रहा है। अब यहाँ पर लोग क्या गलती करते हैं देख लीजिए, मैं बता देता हूँ। यहाँ पे share your real time location, ठीक है, ये बता रहा है। अब इसके नीचे यहाँ पे एक फॉर वन हर, मतलब एक घंटे के लिए आप इस location को शेयर करना चाहते हैं, अगर हाँ तो इसको शेयर कर दीजिए। नीचे बहुत सारे शेयर के ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं, आप किसी भी माध्यम से कर सकते हो, मैं व्हाट्सएप के माध्यम से बताऊंगा, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर आप बहुत सारे लोग क्या करते हैं, यहाँ पे नीचे यहाँ पे यहाँ पे नीचे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं जिसमें लिखा हुआ है यू टर्न दिस ऑफ, मतलब जब तक आप बंद नहीं करोगे तब तक उसके साथ आपकी location शेयर होती रहेगी, ठीक है। तो इस ऑप्शन को कभी भी आपको सेलेक्ट नहीं करना है, वरना लाइफ टाइम तक वो बंदा जब तक आप बंद नहीं करोगे location शेयर करना उसके साथ, तब तक वो बंदा आपकी location को ट्रैक करता रहेगा। तो मैं तो कहूँगा कि ऊपर वाले को सेलेक्ट रखिए, आप एक घंटा दो घंटा करना चाहते हो तो ठीक है, प्लस पे क्लिक कीजिए, तीन घंटा चार घंटा पाँच घंटा जितना भी करना है कर लीजिए, लेकिन आप इसको कम से कम रखिए, जितना हो सके पंद्रह मिनट तक आप कम से कम ला सकते हैं, उसके अलावा बढ़ा सकते हैं तीस मिनट पैंतालीस मिनट एक घंटा, तो इस तरीके से आप इसको location को बढ़ा सकते हैं। अब जितने टाइम तक आप शेयर करना चाहते हो location, उतना टाइम यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए कि मैं बारह बजकर सैंतीस मिनट तक ही उसके साथ location शेयर करना चाहता हूँ, उसके बाद मेरी location उसके साथ शेयर नहीं होनी चाहिए, तो ये कर दीजिए। सिंपली जिस मेथड से शेयर करना चाहते हो उस पर क्लिक कीजिए, मैंने व्हाट्सअप पे क्लिक कर दिया है। उसके बाद जिसके साथ शेयर करना है उसको सेलेक्ट कीजिए और यहाँ पे शेयर पे क्लिक कर दीजिए। तो बेसिकली आपकी जो location होगी वो शेयर हो जाएगी उस बंदे के साथ। अब ये लिंक आ चुकी है, अब उसके साथ ये लिंक चली जाएगी। वो जैसे ही इस लिंक पर क्लिक करेगा तो आपकी जो location होगी वो उसको दिखाना शुरू कर देगा कि आप इस टाइम कहाँ पर हैं, आपकी location दिखाना शुरू करेगा। आपके ऊपर नोटिफिकेशन बार में भी दिखाएगा कि आपकी location उस बंदे के साथ शेयर हो रही है। और अगर वो बंदा चाहता है सामने वाला कि वो भी आपको location भेजे तो इस तरीके से उसको नहीं भेजनी पड़ेगी, क्योंकि उसको सिर्फ एक वहाँ पे टिक एक ऑप्शन मिलेगा कि आप भी अपनी location शेयर करना चाहते हैं तो इनेबल कर दीजिए। तो वहाँ पे वो जैसे ही उस ऑप्शन को इनेबल करेगा तो उसकी भी location आपके साथ शेयर हो जाएगी और आपकी location उसके साथ शेयर हो जाएगी। तो Google Map से ईजी इस तरीके से आप live location भेज सकते हैं। और देखो व्हाट्सअप में भी location हम भेज सक, भेज सकते हैं, लेकिन वो थोड़ी एक्यूरेसी उसकी होती है, वो थोड़ी सही नहीं होती है, लेकिन Google Map की सटीक होती है। तो ये था पूरा video, उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस टाइप की video चैनल पर आपको देखने को मिलती है। सो आज के video में दोस्तों बस इतना ही, मिलेंगे एक और इंटरेस्टिंग video के साथ। तब तक दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।